में तो मिल गया हूँ, अब तो मेरी रगड़ाई हो रही है। इतना बड़ा माफिया कह रहा था, ये किस उस पर कह रहा था? ये तो योगी जी की न्यायपालिका पे कह रहा था।
हत्या होना कोई नहीं रोक सकता। हम आप यहाँ पे खड़े हैं, हमारी भी हत्या हो सकती है, लेकिन उसके बाद उस पर एक्शन कितनी तेज़ी से हो रहा है और कितना अच्छा हो रहा है, ये चीज़ लॉ एंड ऑर्डर डिसाइड करती है।
और इस टाइम ये है कि encounter हो रहे हैं, काफ़ी अच्छा हो रहा है, हम लोग बहुत खुश हैं इससे।
शुरुआत हो चुकी है, अब लगातार लिस्ट बहुत लंबी है और कार्रवाई का दौर शुरू हो गया है। अगला नंबर किसका हो सकता है?
मुख्तार अंसारी।
मुख्तार अंसारी का अगला नंबर हो सकता है। आ रहा हूँ।
नहीं, वही अतीक अहमद कहता था मैं बुला के उठवा के टांगे तोड़ दूंगा जेल के अंदर। ये बताइए, जब एसडीएम की टांगे तोड़ी थी उन्होंने, तब किसने बताया था कुछ?
आप क्या सोचते हैं यो ये जो encounter जिस तरीके से हुआ उत्तर प्रदेश के अंदर, कैसे देखते हैं?
ये तो बहुत अच्छा हो रहा है काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि अब पहले ये हुआ था कि कांग्रेस में कुछ भी मिल नहीं हो रहा था और इस टाइम ये है कि encounter हो रहे हैं, काफ़ी अच्छा हो रहा है, हम लोग बहुत खुश हैं इससे।
सर क्या नाम हो आपका?
प्रखर मिश्रा।
क्या करते हैं आप?
स्टूडेंट।
अच्छा, विद्यार्थी हैं। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर पे सवाल उठ रहे हैं, कैसे देखते हैं विद्यार्थी होते हुए?
लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल नहीं उठने चाहिए, बल्कि लॉ एंड ऑर्डर सही हो रहा है।
नहीं, आपके हिसाब से पुलिस के बीच के घेरे में गोली मार देना सही है?
गोली मार देना सही नहीं है, लेकिन उसके बाद जो कार्रवाई की गई, त्वरित कार्रवाई करते हुए जिन्होंने गोली मारी उनकी गिरफ्तारी हुई, उनके बयान दर्ज किए गए और उन पर आगे की कार्रवाई चालू है, तो ये दिखाती है कि कितनी तत्परता से पुलिस कार्य भी करती है। हत्या होना कोई नहीं रोक सकता। हम आप यहाँ पे खड़े हैं, हमारी भी हत्या हो सकती है, लेकिन उसके बाद उस पर एक्शन कितनी तेज़ी से हो रहा है और कितना अच्छा हो रहा है, ये चीज़ लॉ एंड ऑर्डर डिसाइड करती है।
जिस तरीके से अतीक अहमद पर कार्रवाई हुई, क्या लगता है माफियाओं की बहुत लंबी सूची है उत्तर प्रदेश में, सबके साथ इसी तरीके से होगा?
देखिए, शुरुआत तो हो चुकी है, अब शुरुआत हो चुकी है तो कारवां बढ़ता ही चला जाएगा। उम्मीद है आने वाले समय में और भी माफिया जो है गिराए जाएंगे, ढेर होंगे और उत्तर प्रदेश में कानून का राज स्थापित रहेगा।
साहब ने कहा है कि शुरुआत हो चुकी है, अब लगातार लिस्ट बहुत लंबी है और कार्रवाई का दौर शुरू हो गया है। अगला नंबर किसका हो सकता है?
कार्यवाही शुरू हो चुकी है encounter की। अब अगला नंबर तो मुझे नहीं पता किसका हो सकता है। Encounter देखिए,
क्या साहब कुछ बोल रहे हैं?
मुख्तार अंसारी।
मुख्तार अंसारी का अगला नंबर हो सकता है।
अब हो सकता है, मैं तो मुख्तार अंसारी का प्रवक्ता हूँ नहीं और ना ही मैं किसी और का प्रवक्ता।
हम लोग कोई जज नहीं है कि हम किसी का नाम बता दें। ये तो उत्तर प्रदेश की जनता ने जिसको चुना है, आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी को, उनके प्रति जो, जो भी होगा, जो वो न्याय लेंगे वो न्यायोचित होगा, क्योंकि वो जो हैं इस
जो आपने।
तो वो उन्हें
समय इस समय वो अपने आप को पूरी तरीके से समझ रहे हैं कि मैं ही राजा हूँ, मैं ही सब कर रहा हूँ। न्याय व्यवस्था पे उन्होंने जो प्रश्न चिन्ह लगा दिया है, ये बड़ी बात है, क्योंकि उससे पहले जैसे कि अगर कोई भी मारा जाता है, जिंदा रहता है।
जी
अब आप समझिए योगी आदित्यनाथ जी के पास पे खुद के ऊपर केस थे। केशव प्रसाद मौर्य के पास अभी अभी एक हफ्ते पहले जो है अपने आठ केस अपने ऊपर से वापस ले लिए। ये कहाँ तक की न्यायोचित है?
मैं कह रहा था कि जैसे कि अभी भैया ने बोला कि muktaransari अगला नंबर होगा, तो ये भी कहना गलत है, क्योंकि हम कोई नहीं होते हैं कहने वाले और ना करने वाले। ना योगी आदित्यनाथ में वो बात है कि वो encounter करें और ना करना चाहिए। भाई सच्चाई यही है कि आप नहीं कर सकते। अब वो प्रशासन है, अगर वो कुछ ऐसा इलीगल कर रहा है पब्लिक के सामने तब तो ठीक है। आप इलीगली अगर atiq ahmed को भी पुलिस मारती, encounter करती, वो भी गलत होता। ये तो पब्लिक ने मारा, कोई बात नहीं, चल गया, लेकिन encounter अगर हो रहे हैं गलत तो वो गलत होता। तो
और मैं ये एक और शब्द कहना चाहता हूँ, उत्तर प्रदेश में जो अभी encounter हुआ, इसमें आप समझिए कि युवाओं को क्या मिल रहा है। वो अठारह साल का लड़का encounter मतलब गोली चला रहा है, उसके पास दस लाख की पिस्टल आ रही है, और जिसके पास खाने के नहीं उसके पास इतनी महंगी पिस्टल वेपन्स कहाँ से आए? न्यायपालिका में ये एक तरीके से अवधारणा लग गई है, प्रश्न चिन्ह लग गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी हैं, उनको इसका जवाब देना पड़ेगा न्यायपालिका में, आज नहीं कल देना पड़ेगा। ये एक प्रश्न चिन्ह उनके ऊपर लग गया है।
साहब का कहना है जिस तरीके से इतनी महंगी महंगी पिस्टल कहाँ से आई आखिर इनके पास?
जी ये इन्हें खुद को पता है, इनकी सरकार ने इतना घपला करा है, इनसे पूछिए जरा, किसी को जानकारी है कुछ?
ये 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 न्यूज़ की ही रिपोर्ट से आई थी कि जो atiq ahmed है उसका आईएसआई के साथ संपर्क था और जो वो राइफल या पिस्टौलें मंगा ड्रोन के ज़रिए आती थी अफगानिस्तान से।
ये समझिए।
तो वो सीधा सवाल यही है, ड्रोन के ज़रिए आई होंगी।
आपको लगता है कि एक मुख्यमंत्री विधानसभा के अंदर खड़े होकर बोलता है कि मिट्टी में मिला दिया जाएगा, एक मुख्यमंत्री
तो atiq ahmed तो खुद बेचारा बोल रहा था कि मैं मिट्टी में तो मिल गया हूँ, अब तो मेरी रगड़ाई हो रही है। इतना बड़ा माफिया कह रहा था, ये किस उस पर कह रहा था? ये तो योगी जी की न्यायपालिका पे कह रहा था।
एक सेकंड
जी आ रहा हूँ
नहीं, वही atiq ahmed कहता था मैं बुला के उठवा के टांगे तोड़ दूंगा जेल के अंदर। ये बताइए, जब एसडीएम की टांगे तोड़ी थी उन्होंने, तब किसने बताया था कुछ?
जी
भाई हमारे कह रहे हैं atiq ahmed का आईएसआई से कांटेक्ट था और ड्रोन से उनके हथियार आते थे। इन्होंने तो पूरी भारत की जो हमारे मिलिट्री शासन, जो हमारी व्यवस्था, पूरी कानून व्यवस्था और पूरे हमारे सैन्य पे सब पे सवाल उठा दिया। इन्होंने कहा कि ड्रोन से हथियार वहाँ आते थे muktaransari। मेरे भाई कुछ सोचो समझो फिर बोलो। जो हमारी सरहद पे इतने हमारे सैनिक खड़े, हमारी इतनी इंटेलिजेंस है, सीबीआई है, आईबी है, उस पर सब पे प्रश्न खड़ा कर दिया।
अपनी वो क्या कर रहा है?
भाई हमारे कह रहे हैं, कह रहे हैं ड्रोन से आ रहे हैं हथियार।
अपनी ही सरकार पर प्रश्न चिन्ह लगाने वाले लोग ये सोच रहे हैं कि अफगानिस्तान से अगर वो आ रहा तो वहाँ पे सैन्य व्यवस्था और गृह मंत्रालय और जो है रक्षा मंत्रालय क्या कर रहा था, प्रधानमंत्री क्या कर रहे थे, वो ड्रोन से अगर आ रहा था तो ये तो अपनी सरकार,
आपके ही सवालों पे आपको घेर लिया है इन्होंने, बोले कहाँ से आ रहे थे इसकी जानकारी नहीं थी आपको।
मतलब जानकारी कुछ ज़्यादा ही है।
जानकारी ज़्यादा है भाई, उन्होंने खुद ही अपने आप खुलासा किया। ये अब की सरकार नहीं, जब उनकी सरकार थी तब की बात है ये। उन्होंने जब उनका मतलब कि मर्डर हुआ है उससे पहले उन्होंने यही थोड़े से खुलासे किए थे जो न्यूज़ पे हाईलाइट हैं। न्यूज़ के जरिए बता रहा हूँ, मैं अपने मन से थोड़ी नहीं बता रहा हूँ कि भैया कि गंगा जी से निकली पिस्टल और उनके पास चली गई, मार दिया जा करके। ये सब लिखित तौर पे जब न्यूज़ में आया है वो मैं बोल रहा हूँ, मैं अपने मन से नहीं बोल रहा हूँ कि हाँ भाई।
हम लोग तो इतना ही कहना चाहेंगे, जिसको atiq ahmed के प्रति इतनी संवेदना, उसके लिए हम एक मिनट का मौन शक्ति मौन धारण कराना चाहेंगे।